Hey guys and welcome back to my YouTube channel. My name is Ishansh Awasthi and I hope you all are doing great. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं हमारा chapter Indian politics trends and development का part B. So first of all आपको पार्ट ए देखना है एंड उसके बाद पार्ट बी में आना है। तो गाइज इस वीडियो में हम नए टॉपिक्स भी पढ़ने वाले हैं जो कि सीबीएसई ने इस साल ऐड किए हैं और वो है national democratic alliances one two three and four. और गाइज इसके अलावा एक और टॉपिक ऐड हुआ है जो कि है issues of development governance. So guys चलिए हमारा वीडियो स्टार्ट करते हैं हमारे first topic communalism, secularism and democracy से। तो सबसे पहले तो हम इसका मतलब जान लेते हैं तीनों ही टर्म्स का। कम्युनलिज्म क्या होता है? आपने सुन रखा होगा डे टू डे लाइफ में कि कम्युनल पॉलिटिक्स खेल रही है, ये गवर्नमेंट कम्युनल पॉलिटिक्स करती है। इसका सिंपल मीनिंग है कि अपनी कम्युनिटी को अपग्रेड करना। फॉर एग्जाम्पल इंडिया को हिंदुत्व को, इंडिया में अगर हिंदुत्व को प्रमोट किया जाता है तो आ, कौन प्रमोट करेगा? आपको सबको पता है कौन सी पार्टी प्रमोट करेगी। तो उस पार्टी को लोग क्रिटिसाइज करना स्टार्ट कर देते हैं कि ये कम्युनल पॉलिटिक्स खेल रही है या हिंदू राष्ट्र बनाना चाहती है इसे। सिमिलरली अगर मुस्लिम्स को प्रमोट किया जाता है तो बोला जाता है कि ये भी कम्युनल पॉलिटिक्स हो रही है। तो बेसिकली कम्युनलिज्म का मतलब होता है the politics based on specific community और to upgrade some specific community, तो इसको कम्युनलिज्म बोलते हैं। दूसरा सेक्युलरिज्म। सेक्युलरिज्म क्या होता है, और ये वर्ड हमारे प्रिएम्बल में भी मेंशन है। तो सेक्युलरिज्म क्या होता है कि where there is no restrictions on anybody's religion. मतलब India is a socialist democratic republic country है जिसमें सेक्युलर वर्ड भी मेंशन है। तो सेक्युलर मतलब होता है कि जब किसी भी एक धर्म को नहीं मानते, हर किसी धर्म की हम रिस्पेक्ट करते हैं और सारे ही धर्मों को हम प्राइमरली सोर्स देखते हैं और प्रमोट करते हैं, तो उसी को सेक्युलरिज्म कहा जाता है। तो India is a secular country, यहाँ पे सारे ही रिलीजन को प्रोपोगेट कर सकते हैं, तो ये इसका मतलब था। थर्ड जो हमारा टर्म है वो है डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी क्या है? India is a democratic country where the people have the right to vote. हमारे पास सारे अधिकार हैं और जो गवर्नमेंट है वो टू द पीपल होती है, फॉर द पीपल होती है एंड बाय द पीपल होती है। तो सारी पावर्स किसके पास होती है? सिटीजन ऑफ अ कंट्री के बाद। तो इस चैप्टर में पॉलिटिक पॉलिटिक्स के चैप्टर में इन तीनों टर्म का बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव यूज होगा। आप कम्युनल पॉलिटिक्स देखेंगे कंट्री में कितनी हुई है from the independence era till date. इसके अलावा आप देखेंगे डेमोक्रेसी का कहाँ कहाँ इन्फ्रिंजमेंट हुआ है। आपने इंदिरा गांधी वाले चैप्टर में देखा था कि जब इमरजेंसी लागू कर दी गई थी तो डेमोक्रेसी को सस्पेंड करना पड़ा था।
और इसके अलावा जो हमारा थर्ड टर्म है सेक्युलरिज्म, तो कहाँ कहाँ पे सिर्फ एक धर्म को प्रमोट किया गया है या कहाँ कहाँ सेक्युलरिज्म सच में इंडिया में इम्प्लीमेंट हुआ है उसके बारे में भी हम जानते हैं। तो सबसे पहले तो हम अयोध्या डिस्प्यूट से स्टार्ट करते हैं। अब अयोध्या डिस्प्यूट क्या था हमें और आप सबको पता है। अभी रिसेंटली 2019 में नवंबर में इसका वर्डिक्ट आया था सुप्रीम कोर्ट का, जिसमें ये डिस्प्यूट को रिजॉल्व कर दिया गया फाइनली, और जो लैंड थी वो हिंदूज को ग्रांट कर दी गई है टू मेक राम मंदिर, और जो मुस्लिम्स के लिए बाबरी मस्जिद थी उसको डिमोलिश करके एक नई जगह अयोध्या में ही उनको 5 एकड़ की लैंड दे दी गई। So this was the verdict of Supreme Court. तो ये इशू फाइनली रिजॉल्व हुआ था 2019 में। तो यह इशू क्या था चलिए देखते हैं। On February 1986 Faizabad District Court ordered that Babri Masjid premises be unlocked so that Hindus could offer the prayer on the site of temple. तो बाबरी मस्जिद में ताला लगा दिया गया था, जिसकी वजह से हिंदूज भी प्रेयर करने नहीं जा पा रहे थे अपने टेम्पल में। तो जिसकी वजह से क्या हुआ था देखते हैं आगे। The dispute was going on for last few decades. In late 1940s mosque was locked up as the matter was in the court. तो 1940s में बहुत बड़ा दंगा हो गया था अयोध्या के अंदर ही, जिसकी वजह से कोर्ट ने ऑर्डर दिया था कि इसको अभी ताला लगा दिया जाए। पर जब फैज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का वर्डिक्ट आया 1986 में, तो उसे खोलने की बात की गई। अब उसके बाद खोलने की तो बात में पहले डिसाइड करा जाएगा ना कि यहाँ पे राम मंदिर बनेगा या बाबरी मस्जिद रहेगी। तो जिसकी वजह से देश में दंगा भड़क गया कि अगर बाबरी मस्जिद को डिमोलिश किया जाता तो हिंदूज भड़क जाते, अगर ना किया जाता तो मुस्लिम्स भड़क जाते। तो इसकी वजह से As soon as the lock opened, mobilization begins on both sides. This local issue became a nationwide issue and led to communal tension. तो ये जब दोनों ही कम्युनिटी को हर्ट करने वाली बात हो गई तो कम्युनल टेंशन अराइज हो गई, मतलब दोनों ही कम्युनिटीज के बीच में रंजिश आ गई आपसी, और दोनों एक दूसरे की जान के भूखे हो गए। ये पूरी पूरे पहले अयोध्या से चिंगारी उठी थी पर पूरे देश में फैल गई और हिंदू मुस्लिम अलग-अलग हो गए, और आपस में कंट्री में एक बहुत ज़्यादा बड़ा आप बोल सकते हैं कि इंटरनल डिस्टर्बेंस भी अराइज हो गया था। दोनों ही कम्युनिटीज़ आपस में भिड़ गई थी बहुत बुरी तरीके से। इसके बाद the BJP made this issue its major electoral and political plank along with RSS and VHP.
तो बीजेपी ने अपना इसको इशू बना लिया था, पॉलिटिकल मैनिफेस्टो बना लिया था कि अगर अगर हम पार्टी में आएँगे, पावर में आएँगे तो हम क्या करेंगे, हम इसको राम मंदिर वहाँ पे बना कर रहेंगे, जो कि 2019 में सक्सेसफुल हो गया। तो बीजेपी को इसलिए ही नेशन ने ज़्यादा प्रमोट किया और 2014 और 19 के इलेक्शंस जिताए, because it promotes the issue for the internal politics. मतलब इंटरनल पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा बड़ा हाथ रहा है बीजेपी का। अभी आपने देखा ट्रिपल तलाक को इसने हटाया, उसके बाद राम मंदिर वाला इशू करवाया, उसके बाद नोटबंदी, तो इतने बड़े बड़े डिसीजंस बीजेपी लेने के लिए फेमस है और उसकी वजह से ही ये कम्युनल पॉलिटिक्स अराइज हो गई। पर फाइनली 2019 में जब सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया तो ये कम्युनल टेंशन ख़त्म हो गई और दोनों ही कम्युनिटी सेटिस्फाई हो गई। अब हमारा सेकेंड सब टॉपिक देखेंगे, anti Muslim riots in Gujarat. अब यहाँ क्या हुआ था गुजरात में कि गोधरा हत्याकांड हुआ था, जिसमें अयोध्या से कार सेवकों की एक बग्गी आ रही थी ट्रेन की, वो पूरी पूरी बग्गी ही जला दी गई थी और ये सस्पेक्ट किया गया था कि ये मुस्लिम्स ने जलाई है और जिसकी वजह से हिंदू मुस्लिम दंगा भड़क गया था। तो चलिए जानते हैं उसके facts. So in February and March 2002 large scale violence against Muslim took place in Gujarat. ये लार्ज स्केल वॉयलेंस स्टार्ट हुआ था गुजरात से और the immediate provocation for this violence was an incident took place at the station called Godhra. और ये क्यों हुआ था? ये एक इमीडिएट रिएक्शन था गोधरा हत्या कांड का, जब हिंदुओं ने देखा कि उनके भाई बंधुओं को जला जला दिया जा रहा है, पूरी पूरी बग्गी ही जला दी जा रही है ट्रेन की, जिसकी वजह से वो भड़क गए और हिंदू मुस्लिम में आपस में दंगा भड़क गया। And a bogie of train returning from Ayodhya full of kar sevak was set on fire. Suspecting the hands of Muslim in setting the fire to bogie, large scale violence against Muslim started in place in many part of Gujarat. इसके बाद क्या हुआ? The National Human Right Commission criticized the Gujarat government to role in failing the control of violence. और गुजरात गवर्नमेंट का हमें यहाँ पे फेलियर देखने को मिलता है कि गुजरात गवर्नमेंट कोई स्पेसिफिक एक्शन नहीं ले पाई और इतना बड़ा जो दंगा था वो भड़क गया पूरा गुजरात में। आप एक तरह से कह सकते हैं पूरा गुजरात ही जलने लगा था, ऐसा हो गया था ड्यूरिंग दिस टाइम ऑफ 2002, जिसकी वजह से क्या हुआ था, the Election Commission of India ordered the assembly election to be postponed as anti Sikh riots in 1984। तो जिस तरह 1984 में एंटी सिख रियोट्स के टाइम पे इलेक्शन कमीशन ने अपना रोल दिखाया था और इलेक्शंस पोस्टपोन कर रहे थे, similarly the elections were postponed ड्यूरिंग दिस टाइम. क्यों? क्योंकि यहाँ पे दंगा भड़क रहा है तो इलेक्शंस होना तो पॉसिबल है नहीं। तो ये, ये एक हमें देखने को मिलता है communal riots between the two communities, Hindu as well as Muslims. So guys, अब हम हमारा नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, इस नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस 1234। ये एनडीए की सरकार, एनडीए की सरकार आप सबने सुन रखा होगा। ये कौन सी सरकार है? ये बीजेपी प्लस अदर पार्टीज है जो कि रीजनल पार्टीज हैं। तो ये सारी हमने देखा किस तरह से 1989 से कोलिजन का एक एरा बन गया था, अलायंसेस फॉर्म हो रही थी, यूपीए फॉर्म हो रही थी जो कि कांग्रेस की अलायंसेस थी, एनडीए फॉर्म हो रही थी जो कि बीजेपी की अलायंस थी। क्यों फॉर्म हो रही थी? क्योंकि कोई भी पार्टी सिंगल मेजॉरिटी से वोट ऑक्यूपाई नहीं कर पा रहा था। लास्ट टाइम 1984 में बीजे, अ, Congress has occupied the majority seats in the Lok Sabha election, but, but उसके बाद कोई भी सिंगल पार्टी मेजॉरिटी में नहीं आ पा रही थी, जिसकी वजह से सबको अलायंस फॉर्म करनी पड़ रही थी। तो यहाँ पे अब हम देख रहे हैं प्रेजेंट डे भी एनडीए की सरकार है, बीजेपी गवर्नमेंट है, तो एनडीए की बात हो रही है। हमारे टॉपिक इसीलिए ये नया ऐड हुआ है ताकि हम जो प्रेजेंट सरकार है उसके बारे में जान सकें। तो देखेंगे national democratic alliance 1, 2, 3 and 4। तो सबसे पहले NDA 1 for a short span of time from May 1998 to June 1999। ये बहुत ही कम स्पैन, टाइम स्पैन के लिए पावर में रही थी और इनके हेड थे अटल बिहारी वाजपेयी जी। बट 1999 में जब नो कॉन्फिडेंस मोशन लग गया सरकार के खिलाफ तो ये सरकार गिर गई, और जब 1999 में इलेक्शंस फिर से हुए तो ये फिर से पावर में आ गई under the leadership of Atal Bihari Vajpayee ji, और उसी को हम कहते हैं एनडीए 2 फ्रॉम 1999 टू 2004। और 2004 के बाद से किसकी गवर्नमेंट रही? 10 साल तक यूपीए की सरकार रही, मतलब Congress and other regional parties supporting Congress, जो कांग्रेस को सपोर्ट करती थी वो 10 साल तक पार्टीज रूल किया कंट्री में। तो after 2004 UPA means United Province Alliances government rule over the country till 2014, that is from 2004 to 2014। और 2014 में किसकी सरकार आई हमें और आप सबको पता है कि स्लोगन भी हम सबने सुना था, हम मोदी जी को लाने वाले हैं, अच्छे दिन अब आने वाले हैं। तो ये स्लोगन के थ्रू मोदी गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और कैची स्लोगन लगा लोगों को, लोग अट्रैक्ट हुए और लोगों ने इनको क्लियर मेजॉरिटी से वोट दिलाए। तो देखेंगे एनडीए 3 from 2014 to 2019, BJP won with clear majority and put an end To the alliance form of government under the leadership of Narendra Modi. Means 2014 में ये अलायंस सिस्टम ख़त्म किया और सिंगल मेजॉरिटी से नरेंद्र मोदी जी की लीडरशिप में बीजेपी ने सीट्स ऑक्यूपाई करी। कितनी सीट्स मिली थी? एनडीए मींस पूरी जो अलायंस थी बीजेपी की, उसको मिली थी 336 सीट्स और सिर्फ बीजेपी को उसमें से 282 सीट्स मिली थी। और उसके बाद जब अगला इलेक्शन हुआ 2019 में, अभी रिसेंटली लास्ट ईयर ही हुआ है, उसमें बीजेपी ने और ज़्यादा सीट्स ऑक्यूपाई करी। तो फ्रॉम 2019 टू 2024 अभी हम कुछ कह नहीं सकते कि 2024 तक बीजेपी ही रहेगी, क्योंकि हमने देखा था किस तरह से नो कॉन्फिडेंस मोशन लग गया था 1999 में, तो इलेक्शंस फिर से कराने पड़े थे। तो कुछ भी हो सकता है इंडियन पॉलिटिक्स में, हम कुछ प्रिडिक्ट नहीं कर सकते पहले से। बट 2024 तक बीजेपी ऐसा माना जाएगा, क्योंकि फाइव फाइव इयर्स का टर्म होता है, तो बीजेपी ही रूल करेगी। वन और इस बार 2019 में नरेंद्र मोदी जी की लीडरशिप ने इसने बीजेपी ने और ज़्यादा क्लियर मेजॉरिटी से सीट्स ऑक्यूपाई करी। देखेंगे जो पूरी इनकी अलायंस थी उन्होंने 353 सीट्स ऑक्यूपाई करी, जिसमें से सिर्फ बीजेपी ने ही 303 सीट्स ऑक्यूपाई कर कर अपनी विक्ट्री अचीव करी। So this era is also known as BJP system. जिस तरह से हम पहले के एरास को 1990s से पहले के एरास को बोलते थे एरा ऑफ कांग्रेस पार्टी या फिर कांग्रेस डोमिनेंस, ऐसे ही इस एरा को बोला जाता है known as BJP system. So I hope आपको ये नया टॉपिक जो इंक्लूड हुआ है वो समझ में आया होगा। ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मुझे ये कवर कराना मैंने ज़रूरी समझा। सो, आप भी एक बार थॉरो रीडिंग कर लीजिएगा ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, issues of development and governance. अब इस टॉपिक के थ्रू हम ये जानेंगे कि बीजेपी ने मेजॉरिटी तो हासिल करी, पर वो कौन से कारण थे जिन्होंने हेल्प किया बीजेपी को मेजॉरिटी गेन करने में। भाई इतने सालों से तो कांग्रेस ही डोमिनेंस कर रही थी, और उसके बाद जो बीच में 15-20 साल का जो टाइम आया 1990s से अर्ली 2000 तक, उस समय तक क्या हुआ, कोलिजन गवर्नमेंट चल रही थी, अलायंसेस फॉर्म हो रही थी, यूपीए एंड एनडीए। बट इधर क्या हुआ 2014 में कि बीजेपी ने क्लियर मेजॉरिटी से सीट्स ऑक्यूपाई करी। तो वो क्या क्या डेवलपमेंट्स थे, क्या क्या स्कीम्स थी जिनके जिन्होंने हेल्प किया बीजेपी को वोन करने में, उसके बारे में हमारा टॉपिक है। तो चलिए देखते हैं। A major change in the Indian politics after 2014 is the shift from caste and religion based politics to development based politics. अभी तक देश में आपने देखा भी किस तरह से राम मंदिर अयोध्या अयोध्या कांड हुआ, उसके बाद गोधरा कांड हुआ, जिसमें जो कम्युनल बेस्ड पॉलिटिक्स चल रही थी, caste based, gender based and religion based politics चल रही थी। लोग अपनी कम्युनिटी को प्रमोट करते थे, दूसरी को डिग्रेड करते थे। तो लोग अब एजुकेटेड हो गए थे, लोगों को पता चल गया था कि अगर ये हम इन्हीं सब चीज़ों में उलझे रहेंगे तो विकास कभी नहीं हो पाएगा। तो बीजेपी एक प्रोग्राम लेके आई, सबका साथ सबका विकास, जिन्होंने जिसने लोगों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट किया और लोगों ने बीजेपी को वोट दिया। तो with its pre intended goal सबका साथ सबका विकास, the NDA government initiated several development schemes like Pradhan Mantri Ujjwal Yojana, Swachh Bharat Bharat Abhiyan, Jan Dhan Yojana, Kisan Fasal Bima Yojana, Beti Padhao Yojana, Ayushman Bharat Yojana and several others. तो इतनी सारी जब स्कीम्स लेके आई और जब लोग उससे ज़्यादा अट्रैक्ट हुए, लोगों के खाते बनवाए बीजेपी ने, लोगों को एजुकेट किया, बेटियों पर एम्फेसाइज किया, अभी आप देख रहे होंगे ट्रिपल तलाक को भी अबॉलिश करवाया। तो इतने सारे जो बोल्ड डिसीजंस थे ये जब बीजेपी ने लिए तो लोग और ज़्यादा अट्रैक्ट हुए और 2019 में और ज़्यादा मेजोरिटी से गवर्नमेंट बनी बीजेपी की। So the success of these schemes could be seen from the result of 2019 Lok Sabha elections. In 2019, BJP won 303 seats and won with a clear majority. और क्लियर मेजोरिटी से 2019 में भी वोट्स ऑक्यूपाई किए बीजेपी ने। ये सब, ये किसका नतीजा था? ये बीजेपी की जो सेवरल स्कीम्स थी, ये सारी स्कीम्स के बारे में जो पढ़ा उसका नतीजा था कि बीजेपी को और ज़्यादा मेजोरिटी में वोट्स मिले और उसने डेवलपमेंट प्रोग्राम्स अचीव किए, जो उसने मैनिफेस्टो रखा था उसको पूरा करके दिखाया। अब गाइस हमारा आज का वीडियो कंप्लीट हो गया है और हमने ये चैप्टर भी कंप्लीट कर लिया है। I hope आपको चैप्टर समझ में आया होगा। सो, चलिए अब हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं जो कि बोर्ड्स में मोस्ट फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं। First, state the major changes in the Indian politics from 1989। Second, trace the emergence of BJP as a significant force in post emergency politics. इसके बाद describe the significance of Bahujan Samaj Party in India. Fourth, describe Mandal issue. And fifth, define the alliance led by BJP. और हम बोल सकते हैं कि नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस को डिफाइन करिए। ये क्वेश्चन थोड़ा घुमा फिरा के आ सकता है, बट ये क्वेश्चन कंपलसरी है आना। सो आई होप आपको क्वेश्चंस भी समझ में आ गए होंगे, चैप्टर भी। If you like this video, आपको पता है क्या करना है, like, comment, share and subscribe this channel and stay tuned for more such videos. हमने आपका Political Science कंप्लीट कर दिया है, चाहे वो वर्ल्ड पॉलिटिक्स की बात हो चाहे वो इंडियन पॉलिटिक्स की। आप प्लेलिस्ट जाके चेक कर सकते हैं और अपने दोस्तों के दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं ताकि उनका भी सिलेबस कंप्लीट हो जाए। सो, अब मैं रिवीजन सीरीज़ भी जल्दी स्टार्ट कर दूंगा ताकि आप और अच्छे से पेपर दे पाएँ।